Asallam o alaikum friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही लजीज, टेस्टी और चटपटी सी chanachaat की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि एक तो ये सिंपल बनती है, टेस्टी बनती है और बहुत ही कम वक्त में बन जाती है। अगर आप इसको एक दफ़ा बनाएंगे ना तो फिर आप लोग बार बार इसको बनाएंगे और बहुत ही मज़े से इंजॉय करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने चने को बॉयल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे दो कप के करीब चने लिए थे और एक रात पहले ही उनको भिगो के रख दिया था। फिर इनके बाद आप लोगों ने इसका पानी फेंक देना है और इसको बॉयल कर लेना है। तो एक पैन में हम लोगों ने चने ऐड करने हैं दो कप के करीब। फिर इसमें हम लोग हस्बे ज़रूरत पानी ऐड कर देते हैं। अब इसकी फ्लेम ऑन कर देते हैं, इसमें एक अच्छा सा बॉयल दिला लेते हैं। और जैसे ही इसमें एक बॉयल आने लगेगा तो इसके ऊपर ना झाग आ जाएगी। वो झाग को हम लोगों ने रिमूव करना है। तो हम लोग झाग को रिमूव कर देते हैं और चनों की क्वान्टिटी को आप लोग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। झाग रिमूव करने के बाद आप लोगों ने इसमें नमक ऐड करना है हाफ़ टी स्पून और वन फोर टी स्पून मीठा सोडा ऐड करेंगे, जिससे हमारे चने बहुत ही अच्छे से गल जाएंगे। तकरीबन आप लोगों को चने कुक करने में एक से दो घंटे लग सकते हैं, क्योंकि हम लोगों को चने बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट गलाने हैं। अगर इसमें ना कच्चापन होगा तो फिर Chaat हमारी अच्छी नहीं लगेगी। तो आप लोगों ने अच्छे से इसको ना एक से दो घंटे ना कुक कर लेना है। और एक से दो घंटे बाद का मैं आप लोगों को रिज़ल्ट दिखा रही हूँ। हमारे यहाँ पे चने बहुत ही अच्छी तरीके से गल चुके हैं। आप इसको ऐसे चेक कर सकते हैं, अगर ये बिल्कुल मैश हो जाता है तो समझें आपके चने अच्छे से बॉयल्ड हो गए। काउंटर पर मैंने तमाम सामान Chaat के लिए निकाल लिया था और मुझे ये फील आ रही थी कि मैं Chaat वाली हूँ और मैं Chaat बेचने के लिए यहाँ पे सामान रेडी करा है। बस ये सॉन्ग बाकी रह गया था, Chaat वाला आया भैया, Chaat वाला आया। खैर इधर उधर निकलने से पहले रेसिपी पे फोकस कर लेते हैं, क्योंकि रेसिपी मोर देन इम्पॉर्टेंट है मेरे सॉन्ग से। अब मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी सी ना दही की चटनी की रेसिपी शेयर कर देती हूँ। तो सबसे पहले हम लोग ना ब्लेंडर ले लीजिए या चॉपर ले लीजिए, उसमें हम लोगों ने धनिया ऐड करना है तकरीबन थ्री टू फोर टेबल स्पून और एक अदद हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हम लोगों ने जायके के लिए नमक ऐड करना है और वन फोर टी स्पून हम लोगों ने सफ़ेद ज़ीरा ऐड कर देना है। इसका हम लोगों ने एक पेस्ट बना लेना है। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि नहीं अच्छे से पेस्ट बन जाए। ये चटनी Chaat में इतनी मज़ेदार लगने वाली है ना, आप लोगों की सोच है। आप लोग जब ट्राई करेंगे ना तो मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। अच्छे से हम लोगों ने इसका पेस्ट बना लिया है। अब इसका ब्लेड हम लोग साइड पे कर देते हैं और यहाँ पे आप एक दफ़ा ना इसको मिक्स कर लीजिए और ये देख सकते हैं आप लोग हमारी चटनी रेडी हो चुकी है। अब आप लोगों ने वन कप के करीब दही लेना है और इसमें ना चटनी को ऐड कर देना है। तो चटनी में हम लोगों ने नमक ऐड कर देते हैं, इसलिए मैंने दही में ऐड नहीं किया है। लेकिन अगर आप लोगों को नमक कम लगता है तो फिर आप लोग ऐड कर सकते हैं। अच्छे से आप लोगों ने चटनी डालने के बाद ना दही में फेंटी लगा देनी है ताकि दही अच्छे से मिक्स हो जाए। चटनी हमारी यहाँ पे रेडी हो चुकी है। तो Chaat को हम लोग असेंबल कर लेते हैं। बॉल में सबसे पहले आप लोगों ने चने ऐड कर देने हैं।
और चने ऐड करने के बाद आप लोगों ने बॉयल्ड आलू ऐड करने ही। मैंने यहाँ पे तीन अदद आलू लिए थे जिनको अच्छे से बॉयल कर लिया था और फिर इस तरीके से ना क्यूब में कट कर लिया। ये बहुत बड़े साइज़ से भी आप लोगों ने कट नहीं करना और बहुत छोटा भी नहीं करना। छोटे कट करेंगे ना फिर वो मलीदा बन जाएगा आलू का। फिर इसमें हाफ़ कप टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटर को मैंने चंक फॉर्म में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा टमाटर ना मोटे मोटे साइज़ में कटा हुआ अच्छा नहीं लगता, तो चंक्स फॉर्म में ऐड करेंगे। फिर इसके बाद हम लोगों ने हाफ़ कप ही खीरा ऐड करना है और खीरा Chaat में इतना कोई रिफ्रेशिंग लगता है ना, आप लोग ज़रूर ऐड कीजिएगा। हाफ़ कप ही हम लोगों ने प्याज ऐड करना है, इसको भी हम लोगों ने चॉप कर लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक चॉप नहीं करेंगे। अच्छे से आप लोगों ने तमाम चीज़ें ऐड करने के बाद टू टेबल स्पून धनिया ऐड कर देना है और धनिया को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर इसमें हम लोगों ने वन टेबल स्पून के करीब चाट मसाला पाउडर ऐड करना है, जिससे चटपटी सी Chaat हमारी रेडी होगी। और फिर हम लोगों ने इसके अंदर एक और मसाला ऐड करना है। ये मम्मा ना हमारे घर में मसाला बना के रखती हैं तो वो आप लोगों को बता देती हूँ, जिसमें ज़ीरा, सूखा धनिया और गोल मिर्चों को ना रोस्ट कर लेती हैं, इनके उनको भून लेती हैं, फिर इनको कूट लेती हैं। तो इस तरीके से ना हम लोग मसाला बना के रखते हैं। तो ये आप लोगों ने हाफ़ टेबल स्पून ऐड कर देना है। फिर इसके बाद इमली की खट्टी मीठी सी चटनी ऐड करेंगे और ये चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक रेसिपी नहीं देखी ना तो जल्दी से वॉच कीजिए, क्योंकि मैंने जिस तरीके से बनाना बताई थी और स्टोर करना बताया था तो आप लोग ज़रूर कीजिएगा। मुझे तकरीबन नहीं चार महीने हो चुके हैं और चटनी ऐसी है जैसे अभी फ्रेश बनाई हो, चार महीने बाद भी बिल्कुल फ्रेश की फ्रेश है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये वाली चटनी की रेसिपी, इमली की चटनी recipe by food with Nimra. तो ये सर्च करेंगे तो सामने आ जाएगी आपकी यूट्यूब पर। अब आप लोगों ने चटनी के ना three to four tablespoon add कर देने हैं और चटनी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं जितनी खट्टी मीठी Chaat बनानी हो। अब जी बहुत आसान काम है, बस आप लोगों ने इस तमाम चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने अभी वो दही वाली चटनी ऐड नहीं की, तो नहीं भाई, पहले आप लोगों ने इसको मिक्स करना है और फिर इस तरीके से आप लोगों ने लास्ट में ना वो चटनी ऐड कर देनी है जो अभी हम लोगों ने बनाई थी ग्रीन वाली, ठीक है। आप लोग ना इस तरीके से बॉल में भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आप लोग ऐसा काम कीजिएगा, अगर आप लोग सर्व कर रहे हो Chaat पूरी बना के एंड में आप लोग दही अलग से रख दीजिए, तो वो भी बड़ा अच्छा लगता है और ना सौगी बिल्कुल भी नहीं होगी आपकी Chaat. और चटनी ऐड करने के बाद आप लोगों ने बहुत ही क्रिस्पी सी ना पापड़ी ऐड कर देनी है। और ये क्रिस्पी सी पापड़ी की रेसिपी ना पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, अगर वो भी नहीं देखी तो जल्दी से आप लोग वॉच कर लीजिए या सर्च कर सकते हैं papdi recipe by food with Nimra. तो आप लोग ना घर में इजीली बना सकते हैं। फिर आप लोग ना थोड़ा सा उसके ऊपर ना दही ऐड कर देना, सादा दही, थोड़ी सी खट्टी मीठी सी चटनी ऐड कर देंगे और इसकी हल्की फुल्की सी प्रेजेंटेशन कर देते हैं ताकि दिखने में भी बहुत अच्छी सी लगे। और ये रेसिपी ना आप लोग हाई टी पे, मीटअप पे या फिर ना वन डिश पार्टी पे या फिर टी टाइम के स्नैक्स पे भी ना बना सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाती है। बस चने और आलू आप लोगों ने बॉयल कर लेनी है। तो आप लोग ना ये रेसिपी तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। और ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो जल्दी से आप लोगों ने लाइक भी कर देना है और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी सीखनी है तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं तो यहाँ पे इसको एंजॉय कर रही हूँ चटपटी Chaat को, आप लोगों ने भी घर में बनाना है और मुझे बताना है। और आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी मेरे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए। नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो मिलते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।